सो, कैसे हो? तो अब welcome to the newest video of our channel. तो अभी बज रहे हैं सुबह के छः बज के इक्कीस मिनट, तारीख है आज तेईस अक्टूबर 2020। कल रात को रिलीज़ हुआ था बाईस तारीख को Mirzapur Season 2, और मैंने पूरी रात बैठ के Mirzapur का सीज़न टू करा है बिंज वॉच। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि ये एक तरीके से कलेक्टिव रिव्यू है एक हाँ, Mirzapur Season 1 और Mirzapur Season 2 के बारे में। तो लेट्स स्टार्ट। मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर ये कोई ऐसा रिव्यू नहीं है जो जनरली रिव्यू होते हैं लोगों के। ये एक आ, मैं आपको बताने वाला हूँ कि Mirzapur अगर आपने बिल्कुल नहीं देखा है तो भी मैं आपको बताने वाला हूँ कि आप क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्या ऑफरिंग है इस शो की। और अगर आपने Mirzapur Season 1 देख लिया है, टू के बारे में जानना चाह रहे हैं बिना स्पॉइलर जाने, तो वो इस वीडियो में मैं आपको वो भी बताने वाला हूँ। सूरज अभी अभी निकलने वाला है थोड़ी देर में, चलिए शुरू करते हैं। कितनी ओरिजिनल लाइन है भाई ये। तो Mirzapur Mirzapur जो सीज़न वन था आया था 2018 में। Mirzapur की अगर थोड़े से प्लॉट की बात करें तो Mirzapur बेस्ड है एक शहर Mirzapur पे, और स्टोरी कुछ इस प्रकार की है कि भाई क्राइम वगैरह बहुत चलता है यूपी में, Purvanchal जगह पे ये शहर है Mirzapur.
Mirzapur की अगर थोड़े से प्लॉट की बात,
इसके अंदर त्रिपाठी हैं, उनका राज चलता है, वो है वहाँ के बाहुबली बिजनेसमैन हैं, अफीम का और कई सारी चीज़ों का व्यापार करते हैं वो, और Mirzapur नाम के शहर पे उनका दबदबा है, वहाँ पे उनकी चलती है, उनका राज है वहाँ पर। अब हमारे दो प्रोटैगनिस्ट हैं, गुड्डू और बबलू, ये दोनों हैं, और बाकी जो ये त्रिपाठी ख़ानदान जो कि Mirzapur के मालिक टाइप हैं, इन सबसे रिलेटेड स्टोरी है Mirzapur की।
इन सबसे रिलेटेड स्टोरी है Mirzapur की।
अब सीज़न वन पे आते हैं। पहले थोड़ी सी चीज़ें बता दूं कि आपको क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए Mirzapur से, क्या क्या Mirzapur ऑफ़र करता है। तो अगर बात करी जाए इन टर्म्स ऑफ कि भाई इसमें क्या क्या चीज़ें ये ऑफ़र करता है, तो एक तो ये बहुत बढ़िया स्टोरी ऑफ़र करता है। ये गोरी है, बहुत ज़्यादा गोरी शो है, इसके अंदर खून खराबा है, इसके अंदर गालियाँ हैं ढेर सारी, बहुत बढ़िया बढ़िया गालियाँ हैं, गोर है इस चीज़ के अंदर। ये डार्क स्टोरी है, एक इसके अंदर क्राइम इन्वॉल्व है, डार्क स्टोरी है, और एक अंडरलाइंग, एक सबलिमिनल सा, एक लेटेंट सा, एक छुपा हुआ सा ह्यूमर भी है साथ में। अब मैं personally being a North Indian बहुत ज़्यादा रिलेट कर पाता हूँ यूपी और इस नॉर्थ इंडिया के इस गैंगस्टर और क्राइम वगैरह वाली चीज़ों से, इंस्टेड ऑफ दैट मुंबई वाली चीज़, क्योंकि पता नहीं क्यों बस मैं बीइंग अ नॉर्थ इंडियन उससे ज़्यादा रिलेट नहीं कर पाता, लेकिन इससे मैं बहुत भयंकर रिलेट कर पाता हूँ। इसके अंदर ह्यूमर है, बेहतरीन स्टोरी है, भाई साहब कमाल की एक्टिंग है बाय Ali Fazal, Pankaj Tripathi, Divyendu, Rasika Dugal, Shweta Tripathi, Vikrant Massey. बस लिस्ट इतनी लंबी है, मैं नाम लेता रह जाऊंगा, वीडियो लंबी हो जाएगी। इतनी बेहतरीन एक्टिंग है हर किसी की तरफ से, मज़ा आ जाता है, मज़ा, भयंकर गालियां हैं, क्राइम है, खून खराबा है, और वो हर चीज़ है जो कि आपको एंटरटेन कर सकती है। अब हाँ, कुछ लोगों की प्रेफरेंस में नहीं होंगी ये चीज़ें, गोर, खून खराबा, गालियाँ और सब कुछ, लेकिन अगर आपकी में है तो यू विल लव इट। जब ये 2018 में आया था Mirzapur, उस टाइम पे सेक्रेड गेम्स भी फेमस चल रहा था, इंडिया के अंदर नया नया आया था मामला स्ट्रीमिंग प्लेटफॉर्म वगैरह को लेकर, और ये बड़ा फेमस हुआ लोगों में। मैंने उस टाइम पे ये नहीं देखा था क्योंकि मेरे को बस जो चीज़ें बहुत भयंकर फेमस होती हैं ना, मैं उनसे दूर रहने की कोशिश करता हूँ, क्योंकि जब वो दुनिया की इतनी बन जाती है ना तो मैं उसे अपना नहीं बना पाता। इस बारे में कभी और बात करेंगे, बात करते हैं Mirzapur की। तो रिसेंटली मैंने कुछ महीनों पहले Mirzapur को पहली बार देखा एंड आई लव्ड इट। अब Mirzapur को ये डार्क स्टोरी, गोर और ये सब कुछ तो ठीक है, लेकिन Mirzapur को स्पेशल क्या बनाता है? Mirzapur Season 1 की बात कर रहा हूँ। Mirzapur Season 1 की बात स्पेशल ये है कि ये 8 से 9 एपिसोड्स लंबा है, 8 एपिसोड्स लंबा है सीज़न 1। सीज़न 1 का एपिसोड 1 जब आप खोलते हैं और उसको देखते हैं तो शुरुआत के 5 मिनट में ही आपकी फटके हाथ में आ जाती है और आप बस अपने आप से ये बोलते हैं कि ये तो अलग ही गांजा है। मुझे शायद वो नहीं बोलना चाहिए था। खैर, तो Mirzapur का जो फर्स्ट एपिसोड है उसके अंदर इतनी सारी सरप्राइजिंग, अनप्रेडिक्टेबल, अनएक्सपेक्टेड चीज़ें होती हैं जो कि व्यूअर के दिमाग को चकरा देती हैं और आप हुक हो जाते हो इस शो से सिर्फ पहले एपिसोड के पहले 5 मिनट देख के, क्योंकि उसी के अंदर इतनी अनएक्सपेक्टेड और सरप्राइजिंग चीज़ें होती हैं। जो Mirzapur Season 1 की स्टोरी है बहुत ही क्रिस्प है, बहुत जल्दी ठा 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 करके इवेंट्स होते हैं जो कि आपको सरप्राइज कर देते हैं। ये बिल्कुल भी प्रिडिक्टेबल नहीं है और सब कुछ बहुत ही अनएक्सपेक्टेड होता है इसके अंदर। That you will love, I loved it and the world loved it and you will probably, और अगर तुम इंसान हो तो तुम्हें ज़रूर पसंद आएंगी वो चीज़ें। इस सीज़न 1 की जो एंडिंग है वो बहुत बेहतरीन है। सीज़न 1 के अंदर ना एक टिक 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 वाली फीलिंग होती है। सीज़न 1 चल रहा होता है, 1 2 3 4 एपिसोड चल रहे हैं और मन में चल रहा होता है कि भाई अब कुछ होगा, अब कुछ होगा, अब कुछ होगा, अब कोई इंसान फटेगा, अब कोई गोली उड़ा के किसी को मार देगा, और वो टिक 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 होता रहता है। सीज़न 1 के एंड में वो टिक टिक का कुछ हद तक वो बम फटता भी है। And season 1 of Mirzapur is crazy, C R A Z Y, crazy वाला क्रेजी है। एंड मतलब ये बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट चीज़ है, यूनिक चीज़ है। मैं आपको छोटा सा एग्जांपल देता हूँ। एक राम गोपाल वर्मा नाम के एक डायरेक्टर हैं, बॉलीवुड के मूवीज़ डायरेक्ट करते हैं, डायरेक्टर हैं, वो मूवीज़ को डायरेक्ट करा है उन्होंने ज़िंदगी में अपनी। और उन्होंने एक वो मतलब चाहते थे एक सीरीज़ बनाना, एक शो बनाना जिसका नाम था गन्स एंड थाइज, जिसकी जिसके फोर सीजन्स जिनमें सब में दस दस एपिसोड होंगे, यानी कि चालीस एपिसोड्स उन्होंने अनाउंस कर दिए थे। छः मिनट का ट्रेलर निकाल दिया था जिसके अंदर गोर, गालियाँ, न्यूडिटी और सब कुछ, मतलब जो भी इस चीज़ के अंदर है वो सब कुछ उसमें था। इसमें न्यूडिटी नहीं है वैसे बता दूं, और उसके अंदर सब कुछ था। छः मिनट का ट्रेलर था और it was released I guess three years ago around 2017 और 16, and it was the most one of the most controversial thing at that time. लेकिन आज के टाइम पे सेक्रेड गेम्स ले लो, Mirzapur ले लो, और भी कई सारे शोज़, टीवी शोज़, मूवीज़, सब चीज़ों में ये चीज़ें आ रही हैं जो कि बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक वर्ल्ड को रियलिस्टिकली दिखाती हैं। Mirzapur बहुत ज़्यादा रियलिस्टिक है इन दैट टर्म्स. इसके अंदर कोई बहुत ही भयंकर स्लोमो में चल रहा, भैया हीरो विलन आ रहा है, विलन को लात मारी हीरो ने, उड़ गया, वो धूल निकली उसके कमर में से, बिल्कुल ही हवा चल के बाहर उड़ गए उसके। नहीं, ऐसा नहीं है। It is really very realistic और इसके अंदर बहुत ही बेहतरीन कैरेक्टर्स हैं। इवन जो बैड गाइज हैं वो इतने बैड गाइज हैं कि उनसे हम डिसगस्ट करने लगते हैं, इतने डिसगस्टिंग लगते हैं। और उससे भी भयंकर चीज़ इसकी Mirzapur की कि वो उन बैड गाइज को जिनसे हम नफरत करते हैं उनसे भी हमें प्रेम करवा देता है। तो ये तो था मेरा बखान Mirzapur Season 1 का। अब थोड़े से नेगेटिव्स पे आ जाते हैं। मुझे गोर बहुत पसंद है, मतलब पहले नहीं था, जब तक मैं हॉरर स्लैशर्स में नहीं गया था। मुझे स्लैशर से मेरा आ, क्या बोलते हैं, रूबरू हुआ मैं, and I started to love it. चुप हो जा। हाँ, सुबह सुबह छः बजे भी, साढ़े छः बजे भी लोगों को चैन नहीं है, निकले हैं स्कूटी पे हॉर्न बजाते हुए। तो जब मतलब मुझे गोर बहुत पसंद है and I am a total sucker, sucker बोलते हैं क्या बोलते हैं, मतलब मुझे बहुत भयंकर पसंद है प्रैक्टिकल इफ़ेक्ट्स। अब लेकिन Mirzapur के अंदर बहुत सारे जो गोरी इफ़ेक्ट्स हैं वो सीजीआई हैं, और Mirzapur Season 1 और 2 के अंदर जिस भी जगह पे सीजीआई है ना वो इतना नोटिसेबल है ना, इतना नोटिसेबल है कि वो बहुत ज़्यादा टर्निंग ऑफ मेरे हिसाब से है। क्योंकि एक तो सीजीआई से मुझे थोड़ी सी दिक्कत है, क्योंकि सीजीआई बहुत ज़्यादा मज़ा ख़राब कर देता है जो मज़ा प्रैक्टिकल इफेक्ट्स में आ सकता है। तो एक तो वो सीजीआई वाली प्रॉब्लम Mirzapur के अंदर जहाँ पे भी सीजीआई यूज़ हुआ है, आई रियली हेट इट. दूसरी चीज़ जो Mirzapur Season 1 में आई didn't like वो ये है कि इसके अंदर ना कई सारे फ्लैशबैक सीन्स दिखाए गए हैं and those flashback scenes are terrible. क्योंकि मान लो एक कैरेक्टर हमें दिखाया, मान लो Pankaj Tripathi का, he is one of the best villain we have in Indian cinema, और ये बहुत बेहतरीन विलन है जो कि Pankaj Tripathi ने प्ले किया है, जिसका नाम है अखंडानंद त्रिपाठी। और उसके कुछ फ्लैशबैक में जवान को तो कोई और ही प्ले करेगा, तो जो एक एक्टिंग का रेंज कह लो, एक कैरेक्टर की एक पिच जो पकड़ी हुई है Pankaj Tripathi ने, ज़रूरी नहीं कि वो फ्लैशबैक सीन्स वाला वो एक्टर भी उसी को उस तरीके से पकड़े। तो इसलिए वो फ्लैशबैक सीन्स जब मैंने पहली बार देखे थे बहुत कंफ्यूजिंग थे, दूसरी बार जब देखे आई रियली हेटेड देम। और बस यही दो नेगेटिव्स थे मेरे हिसाब से Mirzapur Season 1 में। और इसके अंदर कई सारे बेहतरीन कैरेक्टर्स हैं and you will definitely love it अगर तुम्हें गोर, क्राइम और गालियाँ और ये सब कुछ पसंद है तो। अब आ जाते हैं थोड़े से Mirzapur के बाद वाली कहानी पर। Mirzapur Season 1 आया 2018 में, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग। मैंने यहाँ पे खोल रखा है विकीपीडिया पेज Mirzapur का, और तो 2018 में आया सेक्रेड गेम्स के टाइम पे, if I am not wrong, again हो सकता है मैं ईयर गलत बोल रहा हूँ। उसके बाद Mirzapur जो है थोड़ा सा डिले हो गया टेक्निकली, जो मतलब जनरली हम देखते हैं कि भाई एक सीरीज़ आई तो एक साल लगता है मिनिमम और एक से डेढ़ साल मैक्सिमम लगता है उसका सेकंड सीज़न आने में। यही प्रेफर करते हैं लोग, मतलब लोग तो प्रेफर करते हैं भैया लगा दो लाइन, लेकिन मतलब ये चीज़ हम देखते आ रहे हैं कि एक साल तक का गैप हो जाता है चीज़ों के बीच में। लेकिन Mirzapur के बीच में 2 साल का गैप था, कोविड हो गया, सब कुछ हो गया, तो डिलेज होते गए and all that shit happened. और अब जाके फाइनली 22 अक्टूबर को रिलीज़ हो चुका है ये Mirzapur. अब मैं बात करना चाहता हूँ Mirzapur Season 2 की हाइप के बारे में। भाई साहब, the hype was real, it was legitimately real hype जो कि मैंने नहीं देखी। एक तो Mirzapur की इतनी सारी मीम्स डायलॉग्स की जो है घूम रही हैं मार्केट में, इंस्टाग्राम, फेसबुक, जहाँ मर्जी ढूंढ लो, इतनी सारी मीम्स घूम रही हैं मार्केट में Mirzapur की। उससे लोगों को बहुत ज़्यादा जानने को मिला इस बारे में, और जिन लोगों ने देखा they really loved it. Reason being it is realistic, it is unapologetically हो गया, लेट्स कम बैक। तो लोगों को इसलिए पसंद आया क्योंकि एक तो ये इतना रियलिस्टिक है, गोरी है, इसके अंदर क्राइम और नॉर्थ इंडियंस की या कह सकते हैं नॉर्मल इंसानों की वो वाले इंस्टिंक्ट्स को इसने ट्रिगर किया जो कि जिनको ट्रिगर होके मज़ा आ जाता है। फॉर एग्जांपल कबीर सिंह का एग्जांपल ले लेते हैं, वो एक एक certain kind of human behaviour को ट्रिगर करता है। मूवी देखने के बाद इंसान वही वाली हरकतें करने लगते हैं और ये Mirzapur ने भी वही सारी चीज़ों को थोड़ा सा ट्रिगर किया, लोगों को पसंद आया, पीपल एंजॉयड इट, बढ़िया ह्यूमर है, गोर है और सब बढ़िया बढ़िया गालियाँ हैं, तो पीपल एंजॉयड इट। और सीज़न टू की जो हाइप थी ना भाई साहब, बहुत बेहतरीन। मैं अपनी ट्यूशन गया और वहाँ पे भी, मतलब मैं पहले दिन गया था, मैं किसी को जानता नहीं था, वहाँ पे भी सारे लोग बैठ के उसको मतलब डिस्कस कर रहे हैं सीज़न टू के बारे में, ये वो, ये होगा, वो होगा, ये होगा, वो होगा। And let me tell you, season two is a revenge story. अब ये क्यों है, क्या है, सीज़न वन देखो जान जाओगे। अब सीज़न टू पे आते हैं। सीज़न टू कल रात को रिलीज हुआ, मैंने देख लिया। सीज़न टू की बात करी जाए, एक रिवेंज स्टोरी है सीज़न टू। और let me say this, season two is not that good. Okay, क्यों? लेकिन सबसे पहले आ जाते हैं थोड़े से प्लॉट के बारे में। It's a revenge story season two के अंदर। और सीज़न टू जब शुरू होता है, फर्स्ट सेकंड कुछ एपिसोड्स हमें एक तो रिकैप दिखाते हैं फर्स्ट सीज़न का, दूसरा हमें थोड़ा सा आफ्टर मैथ मिलता है सीज़न वन के बाद का। थोड़ा हमें पता चलता है कि भाई सारे कैरेक्टर्स अपनी ज़िंदगी में कहाँ हैं, क्या चल रहा है, इन सबकी ज़िंदगी में क्या मामला है। अब थोड़ा सा आफ्टर मैथ मिलता है, थोड़ा सा हमें बैकग्राउंड मिलता है, रिकैप मिलता है। और इस सीज़न के अंदर पता है ये मतलब मैं क्यों कह रहा हूँ कि it is not that good, उसके दो रीज़न्स हैं। पहला रीज़न वो चीज़ें जो इसमें नहीं होनी चाहिए थी, और दूसरा रीज़न वो चीज़ जो इसमें होनी चाहिए थी। पहले जो चीज़ इसमें नहीं होनी चाहिए थी, सीज़न वन के अंदर जो ह्यूमर था वो सबलिमिनल था, वो अंडरलाइंग था, वो लेटेंट था, आम भाषा में छुपा हुआ था। देखो मैंने तुम्हें अपनी वोकैबुलरी के बारे में बता दिया तीन शब्द बोलकर। तो सीज़न वन का जो ह्यूमर था वो छुपा हुआ ह्यूमर था, उसके अंदर एक एसेंस था ह्यूमर का जिसे लोग एंजॉय करते थे। लेकिन इन सीज़न टू वो ह्यूमर पूरे टेक्स्ट में था। इतने सारे कॉमिकल सब प्लॉट्स हैं सीज़न टू में जो फनी हैं, लेकिन जो ओवरऑल थीम है सीज़न की, ओवरऑल थीम है स्टोरी की, ओवरऑल जो थीम और एक रेंज सेट करी है सीज़न वन ने, उसको वो ब्रेक करता है। कॉमिकल सब प्लॉट्स बुरी चीज़ नहीं है, they are enjoyable, they are entertaining, लेकिन उनका ज़्यादा ओवर यूज़ किया गया है। That I just didn't like. इसके अंदर भी वही सीजीआई प्रॉब्लम है। इसके अंदर वो सारी अच्छी चीज़ें हैं जो सीज़न वन में थी, गोर, एक अच्छी डार्क स्टोरी, थोड़ी सी डार्कनेस कम लगी मुझे जो कि थोड़े से मज़े को कम कर देती है। इसके अंदर इतने सारे फालतू के कैरेक्टर्स इन्वॉल्व किए गए हैं, इंट्रोड्यूस करे गए हैं। इसमें पॉलिटिक्स है, that is a good thing, very good thing. और इसके अंदर एक स्टोरी है, that is a nice story जो शुरुआत में बिल्डअप होती है, लेकिन इसमें पाँच छः एपिसोड्स में जाते हुए ग्यारह एपिसोड में पहले बता दूं, दूसरे सीज़न में एक तो फर्स्ट सीज़न की सबसे बढ़िया बात थी, ठा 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 करके इवेंट्स हो रहे थे, अनएक्सपेक्टेड अनप्रेडिक्टेबल इवेंट्स हो रहे थे, दैट जो कि मतलब दिमाग के होश उड़ा रहे थे। बट इन सीज़न टू ऐसा हो रहा था, एक तो ग्यारह एपिसोड जिसकी मुझे लगता नहीं कोई नीड थी, अगर इसमें दो तीन कम कर देते तो भी कोई दिक्कत हो नहीं जाती, थोड़ी स्टोरी को हिसाब से लिखना चाहिए था। इसकी स्टोरी क्रिस्प नहीं है, इसके अंदर वही गोर है, वही क्राइम है, वो सब कुछ है, लेकिन कुछ भी यूनिक नया प्रेजेंट नहीं करता सीज़न टू। अगर वो वही सारी चीज़ें करता और कुछ नया ना करता चल जाता, लेकिन इसके अंदर कई सारे नेगेटिव पॉइंट्स हैं। एक तो वो सब प्लॉट्स फालतू के, फालतू के नए कैरेक्टर्स, और स्टोरी पे से ना बहुत बार ध्यान हटता है, मेन जो स्टोरी है उससे फोकस कई बार हटता है। मेन फोकस यही है स्टोरी का भाई कि जो है थोड़े से स्पॉयलर्स हैं सीज़न, अगर आपने सीज़न वन नहीं देखा तो आप वीडियो को यहीं छोड़ दीजिए, जाके सीज़न वन को देखिए, हाईली रिकमेंडेड है। अगर आपने सीज़न वन देख लिया तो अब मैं थोड़े से सीज़न वन के स्पॉयलर्स में जा रहा हूँ। तो सीज़न टू की स्टोरी कुछ इस प्रकार है कि भाई अपना जो है कुछ लोग जो बच गए थे वो लोग अपना भागे में लगे हुए हैं, वो अपना बदला लेने में लगे हुए हैं। सीज़न टू की स्टोरी में ये जानते हैं कि भाई जो रति शंकर शुक्ला उसका लौंडा है वो जो वो भी चाह रहा है बदला बदला लेना, लेकिन ऐसे कई बार सीज़न में ऐसे पॉइंट्स आते हैं जहाँ पे I am like ये कौन है, फिर याद आता है कि भाई सीज़न की शुरुआत में ही ये स्टोरी एस्टैब्लिश हुई थी कि भाई ये बंदा बदला लेने की फिराक में है क्योंकि इसका बाप भी मार दिया गया है एंड ऑल दैट शिट.
हम सीज़न टू की स्टोरी में ये जानते हैं कि भाई जो रति शंकर शुक्ला है उसका।
तो इसलिए जो मेन स्टोरी है उससे कई बार फोकस हटता है स्क्रीन प्ले का। स्क्रीन प्ले क्रिस्प नहीं है, कई जगहों पे बोरिंग नहीं है, लेकिन ऐसा नहीं है कि भाई ध्यान लगाया जाए। मैंने Mirzapur देखते देखते कई सारी चीज़ें कर ली अपनी लैपटॉप पे साथ में और मेरे को कोई दिक्कत नहीं हुई, ना मेरा स्टोरी में कुछ मिस हुआ, क्योंकि इतना क्रिस्प नहीं है, वो ठा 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 वाली बेहतरीन फीलिंग नहीं आती Mirzapur Season 2 में। It is good, it is enjoyable, it is entertaining, सारी वही बढ़िया चीज़ें, गोर और क्राइम, गालियाँ और ठोका ठाकी, बढ़िया story, dark story, everything is there. लेकिन जो कुछ कॉमिकल सब प्लॉट्स, कुछ फालतू के ऐसे ही सब प्लॉट्स, कुछ फालतू के कैरेक्टर्स, और भाई साहब एक तो Last episode is very crucial and very important in anything, चाहे वो मूवी की एंडिंग हो, चाहे वो टीवी शो की एंडिंग हो, the last episode is very crucial. क्योंकि चाहे अगर सीज़न कैसा भी हो, लेकिन अगर लास्ट एपिसोड एकदम ब्लास्ट होगा ना, तो एक बार को फिर भी थोड़ा सा फॉरगिव कर देंगे, क्योंकि हमें याद तो एंडिंग ही रहती है ना। लेकिन लास्ट एपिसोड के अंदर वो फालतू के जो ऐड किए थे, इन्वॉल्व किए थे कैरेक्टर्स ना, उनके ऊपर इतना ज़्यादा टाइम वेस्ट किया गया that I really just hated, I simply hated that part कि भाई इतने फालतू कैरेक्टर्स पे इतना टाइम वेस्ट किया गया जिस जिनकी स्टोरी को कोई ज़रूरत नहीं थी। और फिर एंड में उन्हीं फालतू कैरेक्टर्स को लेके क्लिफ हैंगर छोड़ दिया गया कि भैया जी थर्ड सीजन बनाएंगे हम, और ना ही स्टोरी को रैप अप किया गया ढंग से सीज़न टू के अंदर। So for me season two is not that good, and and if you are a season one fan, you are a Mirzapur fan, then you मतलब आपको बिल्कुल अगर Mirzapur के फ़ैन हो तो जाके सीज़न टू को देख लो बिना सोचे समझे। और अगर तुम फ़ैन हो तो अभी तक तुमने देखना शुरू भी कर दिया होगा। लेकिन अगर तुम सीज़न वन के मतलब तुम Mirzapur के फ़ैन नहीं हो और सोच रहे हो सीज़न टू को देखने का, तो I will not exactly recommend it. Season one was very good, season two को देख सकते हैं, it is enjoyable and entertaining. लेकिन Mirzapur Season 1 वाला जो भयंकर ब्लास्ट जो है वो तुम्हें सीज़न टू में नहीं मिलेगा। तो that is it for this video. Video already बहुत ज़्यादा लंबी हो चुकी है। Thank you for watching अगर तुम यहाँ पर अभी तक आ चुके हो, and I love you so much. Big पुच्ची, so original.